धन्तेरस पर दिख जाए छिपकली तो चमकेगा भाग्य, मा लक्षमी कर देंगी माला माल। कहा जाता है कि धन्तेरस के दिन माता लक्षमी और भगवान कुबेर की विशेश पूजा आराधना करने से दोनों की सदाक्रिपा बनी रहती है। लोगों की किस्मत अचानक बदल जाती है। धन्तेरस के दिन लोगों की अलग-अलग मान्यताएं होती है, लेकिन शास्त्रों में धन्तेरस के दिन छिपकली दिखने का अलग मान्यता है। इस दिन अगर पीली रंग की छिपकली का दर्शन हो जाए तो ये बहुत लापकारी और उत्तम माना जाता है। वहीं अगर इस दिन आपके शरीर के किसी भी साइट छिपकली गिर जाए तो यह उपाए करें। दर्शन होने पर करें यह उपाए। अगर पीली छिपकली आपके घर में दिखे या दर्शन हो तो पूजा करके सिंदूर लगाना चाहिए, जिससे माता लक्षनी की कृपा बनी रहती है, इसमें मा लक्षनी का आवास होता है, धंतेरस के दिन पीली छिपकली का दर्शन अती शुब माना गया है और लक्षनी की प्राप्ति होती हैं धंतेरस के दिन खरीदे सोना चांदी धंतेरस के दिन सोना चांदी खरीदना शुब माना जाता है इसके अलावा लोग धंतेरस के दिन नई गाड़ी व प्रॉपटी भी खरीदते हैं यदि यह सब खरीदना संभव ना हो तो आप धर में नया बरतन भी ल और माननेता है कि इससे बरकत आती है